आज हम इस वीडियो में फार्मूला टैब के डेट एंड टाइम फंक्शन में सबसे लास्ट जो फंक्शन है yearfrac फंक्शन के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पे हम ईयर फ्रैक्शन फंक्शन के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पे ये स्टार्ट डेट ये दी गई है और यहाँ पे ये एंड डेट है कि इन दोनों डेटों के बीच में कितने ईयर है। तो ये देखो यहाँ पे ये फर्स्ट जनवरी 2019 एंड डेट में दिया गया है फर्स्ट जनवरी 2020। तो ये देखो इन दोनों डेटों के बीच में जो ईयर यहाँ पे निकला वो वन ईयर निकला, तो यहाँ पे वन आ गया। इसको हम यहाँ पे डिटेल में करेंगे। इसके बाद ये देखो आगे दिया गया है फर्स्ट जनवरी 2020 और एंड डेट में यहाँ पे दिया गया है फर्स्ट जुलाई 2020। तो इसके बीच में यहाँ पे कितना ईयर है, तो ये जो ईयर है यहाँ पे हाफ ईयर है 0.5 यहाँ पे आ गया है। इसके बाद अगला ये दिया गया है, ये स्टार्ट डेट फर्स्ट जनवरी 2020 और यहाँ पे एंड डेट फर्स्ट जनवरी 2022। तो यहाँ पे ये जो है टू ईयर है, इनके बीच में ये देखो कितने ईयर है, यहाँ पे टू ईयर है तो यहाँ पे टू आ गया। इसके बाद यहाँ पे दिया गया है फर्स्ट मार्च 2020 और इसके बाद एंड डेट में दिया गया है फर्स्ट दिसंबर 2020। तो इन दोनों डेटों के बीच में कितना ईयर यहाँ पे निकल के आया है, यहाँ पे 0.75 ये ईयर यहाँ पे निकल के आया। इसके बाद यहाँ पे आगे डेट है फर्स्ट जनवरी 2020 और ये जो एंड डेट है यहाँ पे फर्स्ट जनवरी 2025। तो यहाँ पे इन दोनों डेटों के बीच में कितने ईयर हैं, तो ये यहाँ पे फाइव ईयर हैं। तो इन ईयर्स को कैसे निकाला जाता है, इसको निकालने के लिए हम सभी को इसको डिलीट करेंगे। डिलीट करने के बाद यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद यहाँ पे ईयर, ईयर लिखते ही यहाँ पे ईयर फंक्शन यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे दिए गए सबसे पहले स्टार्ट डेट, तो ये जो स्टार्ट डेट है उसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। ये देखो ये स्टार्ट डेट है यहाँ पे फर्स्ट जनवरी 2019, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। ये क्लिक किया, क्लिक करते ही यहाँ पे सेल नेम आ जाएगा ए थ्री सेल नेम, ये देखो ए और ये थ्री रो, तो ये ए थ्री आ गया। इसके बाद कॉमा लगाएंगे, कॉमा लगाया, कॉमा लगाने के बाद एंड डेट, तो एंड डेट जो है ये है फर्स्ट जनवरी 2020। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा बी थ्री। इसके बाद यहाँ पे बेसिस है, ये ऑप्शनल है, इसको हम यहाँ पे नहीं लिखेंगे। तो ये ब्रैकेट को बंद करेंगे। इसके बाद ये ब्रैकेट बंद की, बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो ये जो यहाँ पे फर्स्ट जनवरी 2019 है और यहाँ पे फर्स्ट जनवरी 2020 है, तो इन दोनों डेटों के बीच में यहाँ पे वन ईयर है। इसके बाद ये आगे डेटें हैं, इन दोनों डेटों के बीच में हम देखना चाहते हैं कि कितने ईयर हैं, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसको नीचे ड्रैग करेंगे तो ये सारा फार्मूला नीचे तक यहाँ तक अप्लाई हो जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पे हम yearfrac फंक्शन के ज़रिए यहाँ पे ईयर्स को निकाल सकते हैं। ये तो फर्स्ट मेथड है ईयर्स को निकालने का। अगर हम इसको दूसरे मेथड से निकालना चाहते हैं, इसको डिलीट करेंगे, ये डिलीट किए तो यहाँ पे क्लिक करेंगे इंसर्ट फंक्शन, यहाँ पे डबल क्लिक किया। डबल क्लिक करते ही इंसर्ट फंक्शन डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद सर्च फॉर ए फंक्शन, यहाँ पे हम लिखेंगे yearfrac. ये yearfrac यहाँ पे हमने लिखा। लिखने के बाद यहाँ पे गो पे क्लिक करेंगे। गो पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे आ जाएगा yearfrac. यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये फंक्शन आर्गूमेंट्स यहाँ पे डायलॉग बॉक्स आ जाएगा, जिसमें यहाँ पे दिया गया है स्टार्ट डेट। तो स्टार्ट डेट कौन सी है ये हम यहाँ पे लिखेंगे। तो स्टार्ट डेट सपोज करो ये स्टार्ट डेट है, यहाँ पे क्लिक किया, ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा ए थ्री। इसके बाद फिर ये एंड डेट है, यहाँ पे क्लिक करेंगे और एंड डेट जो है ये है, यहाँ पे क्लिक किया तो ये देखो यहाँ पे सेल नेम आ गया बी थ्री। बी थ्री आने के बाद बेसिस इसको हम यहाँ पे ब्लैंक छोड़ेंगे। इसके बाद ये देखो रिजल्ट में ये वन शो कर रहा है। जब हम यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे तो हमें रिजल्ट यहाँ पे वन ईयर यहाँ पे आएगा। ये देखो ओके पे क्लिक किया तो यहाँ पे वन आ गया। इसी तरह अगर हम आगे इसको भी निकालना चाहते हैं दूसरे मेथड से, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे इंसर्ट फंक्शन, यहाँ पे एक डबल क्लिक किया तो फिर हम यहाँ पे सर्च बार में yearfrac लिखेंगे। यहाँ पे yearfrac लिखा, लिखने के बाद गो पे क्लिक करेंगे। गो पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे yearfrac आ जाएगा। यहाँ पे आने के बाद ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद स्टार्ट डेट, तो स्टार्ट डेट ये है, अब यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये सेल नेम यहाँ पे आ गया। इसके बाद यहाँ पे आगे है एंड डेट, यहाँ पे क्लिक किया और एंड डेट ये है, यहाँ पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये सेल नेम आ गया बी फोर। इसके बाद इसको ब्लैंक छोड़ेंगे बेसिस को और यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। ये देखो ओके पे क्लिक करते ही यहाँ पे ये जो ईयर है इन दोनों डेटों के बीच में ये 0.5 है और इसको नीचे ड्रैग करेंगे तो ड्रैग करने के बाद ये देखो इन दोनों डेटों के बीच में जो ईयर है यहाँ पे ये निकल के आ जाएगा। तो इस प्रकार दो डेट्स के बीच में अगर हम ईयर्स को निकालना चाहते हैं तो हम yearfrac फंक्शन के ज़रिए इसको निकाल सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने yearfrac फंक्शन के बारे में जाना। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. धन्यवाद।